नमस्कार और आप देख रहे हैं पलपल शांसत सुनिता दुगल ने लिग बैठक विधान सबाचुनाओ की रन नेती को लिग गई बैठक पांचों विधान सबाचुनाओ में पन्ना प्रमुकों की मंडल के नुसार बैठक का आयोजन किया गया सुनिता दुगल ने एक और बैयान दिया कि सिर्षा की पांचों विधान सबाचुनाओ में बाचपा खिलाएगी कमर। कोंग्रेश प्रदेशा द्यक अशोक तुवर द्वारा सिर्षा में नशे को लेकर के किये गए ट्वीट पर दुगल का बड़ा बैयान। सिर्षा की पांचों विधान सबाच शीटों पर कमल खिलेगा। जिसके साथ साथ फत्यवाद की तीन सीटों और नर्वाना की एक सीट जो की सिर्षा लोक्षबाच से चेटर में आती है। इन नो की नो सीटों पर भाजपा जीत हाशिल करेगी। सुनीता दुगल आज सिर्षा रेष्ट हाउस सिर्षा में मंडल के कार्यकरताओं की बैठक लेने के लिए उपरांग मीडिया से रूबर हुई। वही उन्होंने का की 5 सितंबर को मुख्य मंतरी मनुवरलाल खटर नर्वाना रतिया फत्यवाद पहुंचेंगे। उन्होंने का की 6 तारीक को मुख्य मंतरी सिर्षा भी आएंगे। इसी को लेकर के सभी मंडलों की बैठकों का आयोजन किया रहा है। आज सिर्षा मंडल की बैठक थी जिसमें कार्यकरता मुख्य मंतरी के आगमन को लेकर के तयारियां करने को लेकर अवश्यक दिशान निर्देश दिये गए हैं। उननका की साथ ही बैठकों में आगमी विधान सभाचुनाओं को लेकर के सभी कर्यकरता से भाजपा की नीतियां जन जन तक पहुंचाने का भी आववान किया गया। सिर्षा नेशनल कोलेज में फैल रहे नसे के वाइरल वीडियो को लेकर के पुछेगे एक सवाल के जवाब में उनने का कि साथार की प्राक्त में शामिल है नसे को जड़ से खत्क करना। उनने का कि मेरा स्वेंग का पूरा परियास है कि सिर्षा वे आजपाईश के छत्र में नसे से दूर किया जाए। इसके लिए वे हर संभाव परियास कर रही है। पूरुष सांसत तमर द्वारा किये गे नैशनल कॉलेज में नसे के व्यातारी युवाओं को नसे के दलदल में धकेल रहे ट्वीट पर पूछे के एक सवाल के जवाब में सांसत सुनेता दुगल ने कहा कि ये मेरे सीनियर है। उन्हें इस तरह का ट्वीट करने की बजाए कोई सला देनी चाहिए थी। सबसे पहले जो है दर्बी मंडल की बैठक है और कल की बैठक ली गई थी तो उसी संदर्ब में आपने देखा हुआ कि पिछले दिनों हमारे प्रभारी डॉक्टर निल जैन जी यहां पर आये थे और उन्होंने बड़ी अच्छी तरह से सब की बैठक लेकर और उनको प्रेरना देने का काम किया उनमें जोश बरने का काम किया त लोक सबाइं पहरी बात कमल का फूल आपने क्लैर 500 विदान सबा में क्या लगता है पांचों विदान सबा में भी कमल का फूल जरूर खेलेगा जिस तरह से लोगों में उत्सा है और आपने देखा कि मार्जन कितना अच्छा था तीन लाग दस हजार के करीब का मार्जन था और दूसरी बात नो की नो विधान सभाओं ने हमने जीत दर्ज की है एक भी विधान सभा ऐसी नहीं है कि जहां पर हम लोगों ने हार का मुद देखा हूँ और मुझे लगता है कि इसलिए हमें सब को बहुत ज़्यादा इस बात का उम्मीद है आशा है कि हम यहां पर नौ के जो हैं फटेवाद जिली की और एक नरवाना की यह नो के नो विधान सभाएं जो हैं हम यहां पर कमल का फूल खिलाएंगे और हमारे जितने भी वरिष्ट नेता हैं हमारे सीनियर्स हैं वो आके हमें यही गाइड करके जा रहे हैं कि जो बूत हम लोग हा रहे हैं उन बूत पे अपने आपको कैसे मजबूत किया जाए तो वहाँ पर जो बूत अध्यक्ष हैं हमारे शक्ति के अंदर पर मुख हैं और सब को जो है वो प्रेना देने के लिए उन सब के अंदर उत्साह भरने के लिए यह बैठके चल रहे हैं लेकिन सरकार इसको जो कम विपल हो रही है नाकाम हो रही है देखिए ऐसे है कि यह तो ऐसा मुद्ध है मैं तो यह चाहती हूँ कि उनका बड़ा अच्छा एक्सपिरियंस है पांस साल तक वो सांसद रहे हैं कि वो मेरा साथ दें किस तरह से हम यहां से बच्चों को जो है नशे से दूर कर सकें हमारे नोजवानों को नशे से दूर कर सकें मैं आवान करती हूं उनका मैं उनको रिक्वेस्ट करती हूं वो मेरे सीनर है उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है अपने समय में और मैं तो यह चाहती हूं कि वो हमें सहयोग करें जो उनका अनुभव है उसके हिसाब से हमें बताएं वो कि हमें क्या करना चाहिए औ मैं पुर्जोर मेरी कोशिश रहेगी कि हमारे नوجवान यहाँ से नशे से दूर हो और समें मैं काम्याब होंगी इस बात का मुझे पूरा विश्वाश है क्योंकि सांसर बने आपके पहले प्रात्मिता यहीं तो बिलकुल यही है और जहां कहीं पर भी मैं जाती हूं मेरी सिरफ और सिरफ यही जो कोशिश रहती है कि मैं अभी कल की मैं अगर बात करूं तो दो-तर गाओं में वहां पर हम गए और वहां के सरपंच ने इतना अच्छ जो हैं बिलकुल देखने से लगता है कि खिले हुए बच्चे बिलकुल और मुझे लगता है कि वह गाओं काफी दूर है नश्य से और इसी तरह से हमीं सभी सरपंचों को प्रहुत सहन अगर हम देंगे और उनको हम कहेंगे कि वह अपने सभी जो भी वहां के लोग हैं उनक कि अपने काम में दक्ष है और बेटिया अपने आपको सुरक्षित महसूस करती है जब उस बस में जाती है और आप देखिए वो बस जो है बिल्कुल भरी होई होती है जब भी वो उनको बेटियों को लेकर जाती है और यह सबक मिलना चाहिए देखिए जो भी कोई इस तरह की हरकत करता है बेटियों के साथ तो उसको यह सबक जरूर मिलना चाहिए